दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि तुलसी के पौधे को हम हरा घना कैसे बनाएं। अगर आपने अपने गार्डन में या घर पर गमले में या ज़मीन पर तुलसी जी का पौधा लगाया हुआ है, पौधा आपका सूखता जा रहा है, पौधा आपका ग्रोथ नहीं कर रहा है, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने तुलसी के पौधे को सिर्फ तीन दिन में हरा घना कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Rk gardening YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले दोस्तों हम जानेंगे कि तुलसी को घनी कैसे बनाएं। जिन लोगों ने अपने घर पे तुलसी जी का पौधा लगाया हुआ है, पौधा बढ़ नहीं रहा है, पत्तियां पीली होकर गिर रही हैं, दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि हम इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों तुलसी के पौधे को घना करने के लिए सबसे ज़रूरी है उस पौधे की केयर करना। सामने जो तुलसी जी का पौधा दोस्तों आप देख रहे हैं, इस पर देखिए कुछ मंजरियां लगी हुई हैं, कुछ मंजरियां पक चुकी हैं, यानी कि जो कि सीड पॉट हैं वो पक चुके हैं और कुछ कच्चे हैं। तो तुलसी जी के पौधे को घना करने के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो सीड आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ना, इनको हमें करना क्या है कि तुलसी जी के पौधे की हमें पिंचिंग कर देनी है। दोस्तों पिंचिंग करने का ये फ़ायदा है, जब हम अपने पौधे से जितने भी सीड पॉट हैं उनको हम हटा देंगे तो हमारा पौधा जितनी भी जो एनर्जी है वो पूरी अपने पत्तों में लगाएगा और नई ग्रोथ निकल के आएगी। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो तुलसी जी की जो एनर्जी है वो सभी सीड पॉट बनाने में लगा देगा और हमारा पौधा सूखता जाएगा। तो दोस्तों तुलसी के पौधे को आप घना करना चाहते हैं तो आपको एक काम करना होगा। अगर आपके तुलसी जी के पौधे पर जो मंजरियां बनी हुई हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये काम करना है कि जैसे मैं तुलसी जी के पौधे की पिंचिंग कर रहा हूँ ना, उसी तरह आपको तुलसी जी के पौधे की पिंचिंग कर देनी है। तुलसी जी के पौधे पर हमें कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, हम एक नॉर्मल तरीके से तुलसी जी के पौधे के ऊपर पिंचिंग कर देंगे। और हम केवल ये हाथ से कर रहे हैं, हमने ना कोई टूल लिया हुआ है, हम इसे केवल हाथ से कर रहे हैं। दोस्तों पिंचिंग करना बहुत ही आसान होता है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने आधे पौधे की पिंचिंग कर दी है और बाकी पौधे की भी मैं पिंचिंग कर देता हूँ जो हमारा आधा पौधा बचा हुआ है। अब जो हमारे ये सीड पॉट हैं दोस्तों, कुछ कच्चे हैं, कुछ पूरी तरह से पक चुके हैं, यानी कि इनमें सीड बन चुके हैं। इन्हें हम दोबारा से बो करके तुलसी के पौधे और उगा सकते हैं। ये सबसे नॉर्मल तरीका दोस्तों मैंने आपको बताया है। अब दोस्तों जब इसकी हम पिंचिंग कर रहे हैं, उसके बाद में दोस्तों हमारे पौधे पर जितनी भी जो पौधा फर्टिलाइज़र में से एनर्जी उठाएगा वो पूरा पौधा अपने आप में लगा देगा, ना कि सीड पॉट में, पौधा अपने आप घना हो जाएगा। दोस्तों तुलसी जी के पौधे की पिंचिंग पूरी तरह से दोस्तों अब कर दी है। अब दोस्तों जिन लोगों के पौधे पर जो पीली पत्ती होकर गिर जाती हैं और पौधा सूखता जाता है तो दोस्तों आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों मैं अब आपको बताऊंगा ऐसे फर्टिलाइज़र जिनसे आपकी तुलसी के पौधे बिल्कुल हरे घने रहेंगे और पत्ते भी तुलसी के नहीं गिरेंगे। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं हम उस फर्टिलाइज़र के बारे में। दोस्तों फर्टिलाइज़र आप इसमें दो तरह के यूज कर सकते हैं, organic fertilizer और इनऑर्गेनिक fertilizer. कहने का मतलब ये है कि organic fertilizer से भी आप तुलसी को घनी कर सकते हैं और केमिकल fertilizer से भी तुलसी के पौधे को आप बहुत ज़्यादा घना कर सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बिल्कुल organic fertilizer बताने जा रहा हूँ। दोस्तों सामने आप जो दो तरह के ये फर्टिलाइज़र देख रहे हैं, ये दोनों ही फर्टिलाइज़र बिल्कुल ऑर्गेनिक हैं। तुलसी के पौधे को घना करने के लिए दोस्तों हमने फर्टिलाइज़र लिया हुआ है मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र। ये अच्छा काम करता है तुलसी के पौधे में, आप इसे फूलों वाले पौधे में भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये है एप्सम सोल्ट। एप्सम सोल्ट हमारे पौधे पर ये काम करता है, जब हम इसका स्प्रे तुलसी के पौधे पर करते हैं तो जो नई ग्रोथ निकल के आती है वो बहुत अच्छी ग्रोथ निकल के आती है, पौधा हमारा घना हो जाता है। दोस्तों ये हमने एक चम्मच एप्सम सोल्ट लिया हुआ है, इसका हम तुलसी जी के पौधे पर स्प्रे कर देंगे। ये हमारे पौधे पर बहुत जल्दी काम करता है। आप इसे अगर छोटी तुलसी के पौधे पर भी स्प्रे कर देंगे तो तुलसी का पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और बहुत ज़्यादा घना हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों एक चम्मच लेने के बाद में इसे हम स्प्रे बोतल में डाल लेंगे। डालने से पहले दोस्तों जो हमने मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र लिया हुआ है उस फर्टिलाइज़र को हम तुलसी जी के पौधे में डाले देते हैं। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखें कि तुलसी जी के पौधे में अगर ज़्यादा नमी हो, बहुत ज़्यादा नमी, तो आपको उसका पानी एक से दो दिन के लिए बंद कर देना है, तब जाकर ये फर्टिलाइज़र आप उसमें यूज करें। तो चलिए दोस्तों अब जो हमने एप्सम सोल्ट लिया हुआ है इसे हम एक स्प्रे बोतल में डाले लेते हैं और तुलसी के पौधे के ऊपर इसका हम स्प्रे किए देते हैं। स्प्रे दोस्तों आपको तुलसी के पौधे के ऊपर ऐसा करना है कि गलती से भी हमसे कोई शाखा छूट ना जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने पूरी तुलसी जी का पौधा पूरी तरह से नहला दिया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी तुलसी के पौधे को बहुत ज़्यादा घनी कर सकते हैं और हरी भरी सिर्फ तीन दिन में। उम्मीद है आपको ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। तो दोस्तों आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.